जब भी हम किसी भी टूल का इस्तेमाल करके कीवर्ड्स को फाइंड आउट करते हैं तो हमें बहुत सारे कीवर्ड्स मिल जाते हैं, लाइक हजारों कीवर्ड्स मिल जाते हैं। तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से कौन सी टेक्निक का इस्तेमाल करना है, क्या तरीका आपका होना चाहिए, क्या कॉन्सेप्ट होना चाहिए, ताकि आप उन हजारों कीवर्ड में से वो कीवर्ड फाइंड आउट कर सको जो एक्चुअली आपके लिए बहुत बेनिफिशियल है, जिसपे कंपटीशन भी कम हो, वॉल्यूम भी हो और आपके लिए बिल्कुल रिलेवेंट भी हो। तो कैसे ये फाइंड आउट करेंगे, तो ये मैंने प्रैक्टिकल इस वीडियो के अंदर आपको बताया है। तो चलिए जानने के लिए वीडियो को अंत तक देखते हैं। और मेरा नाम है मंजीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना channel digital Manjeet. So guys, अभी क्योंकि प्रैक्टिकल चीज दिखानी है आपको, तो उसके लिए मुझे लेके चलना पड़ेगा कंप्यूटर स्क्रीन पे, और कंप्यूटर स्क्रीन पे चल के दिखाता हूं कि कैसे हजारों कीवर्ड में से वो बेस्ट कीवर्ड हम फाइंड आउट करते हैं जिसपे कंपटीशन भी लो होगा और साथ ही साथ वॉल्यूम भी होगी, सो that कि हम जल्दी से जल्दी उस पर रैंक कर सकें।
चलिए हम आ गए कंप्यूटर स्क्रीन पे और यू कैन सी यहाँ पर मैंने कुछ तीन चीजें मैंने यहाँ पे कीवर्ड्स वगैरह की निकाल के रखी है। पहला कीवर्ड, दूसरा है यहाँ पे एवरेज मंथली सर्चेस एंड उसके बाद में कंपटीशन। तो अगर आप देखेंगे यहाँ पर ना, अगर हम किसी भी टूल का इस्तेमाल करते हैं तो बहुत सारे कीवर्ड्स आपको मिल जाते हैं। और यू कैन सी यहाँ पर भी मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ है। यू कैन सी यहाँ पर अगर पूरा कंप्लीट आपको ड्रैग डाउन करके यहाँ पे दिखाऊं तो यू कैन सी यहाँ पे ऑलमोस्ट जो है तेरह सौ कीवर्ड्स जो हैं वो मेरे पास अवेलेबल हैं। अब इनमें से कौन से कीवर्ड्स जो है मेरे लिए इंपॉर्टेंट है वो मुझे यहां से फिल्टर आउट करने हैं। तो पहला चीज फिल्टर आउट करने के लिए यू कैन सी यहां पे लिखा है अननोन, राइट, जिनका कोई कंपटीशन नहीं है तो हम इनको डिलीट करेंगे। तो चलिए सबसे टॉप पे चलते हैं और टॉप पे चलने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे कंपटीशन में जो है मीडियम वालों को फिल्टर आउट करेंगे। तो मैं यहाँ पे एक फिल्टर लगा देता हूं सब पे, और यहाँ पे हम चलते हैं जिनको मीड अननोन है उसको सेलेक्ट करते हैं। तो यू कैन सी अननोन वाले बहुत सारे हैं, इनको जो है हमने क्या करना है, यहां से डिलीट कर देना है। तो जैसे जैसे आप यहाँ पे अननोन वालों को डिलीट करेंगे, वैसे तो आप सेलेक्ट करके भी कर सकते हैं, लेकिन सम टाइम आपके पास में वन बाय वन करेंगे तो कई बार ऐसे कीवर्ड्स भी फिल्टर आउट हो जाएंगे जो आपको चाहिए हैं। तो मेक श्योर करेंगे पहले तो ये देखो कितने सारे हैं, तो इनको हम क्या करते हैं सीधा सेलेक्ट करते हैं और एक बार डिलीट कर देते हैं। तो मैं यहाँ पे डिलीट कर देता हूं और बहुत सारे कीवर्ड्स हैं यू कैन सी अननोन के अंदर, तो कंट्रोल जेड करते हैं एंड यहां पर जो है इनको भी हम सेलेक्ट कर लेते हैं और यहां तक है इनको डिलीट कर देते हैं। तो ये हमने डिलीट कर दिया अननोन। यहां से भी ऊपर तक का सिलेक्शन ले लेते हैं, ये देखते हैं यहाँ पे पूरा बहुत सारे अननोन वाले थे, तो यू कैन सी बहुत सारे तो वैसे ही आपके फिल्टर आउट हो गए, राइट। तो अभी चलते हैं और टॉप पे इसको लेके चलते हैं, तो यू कैन सी यहां तक है और इस पे जितने भी हमारे रिक्वायर्ड नहीं है उनको डिलीट कर देते हैं।
अब यहाँ पे जैसे हम ऊपर चलते हैं और चलने के बाद अब हमारे पास में जो बचे हुए हैं उनको हम यहाँ पे ओके कर देते हैं। तो ये कीवर्ड्स अब हमारे सामने कुछ आ गए। अब इसके बाद you can see यहाँ पे मंथली एवरेज जो है, मंथली सर्चेस जो हैं कईयों की I think zero भी हैं कि नहीं है, एक बार वो चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे 50 वाले बहुत सारे हैं, हमें सिर्फ हाई वॉल्यूम वाले चाहिए हैं या लो वॉल्यूम वाले चाहिए, जैसा भी चाहिए वो हम यहाँ पे फिल्टर आउट कर सकते हैं। अब पहले दे, ये देख लेते हैं कि अननोन को हटाने के बाद हमारे पास कितने कीवर्ड्स बचे हैं। तो ये एक बीच में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गई थी, तो ये देख सकते हैं। अब हमारे पास में ऑलमोस्ट 935 जो हैं कीवर्ड्स बचे हैं। अब इनमें से भी फिल्टर आउट करना है तो इसके लिए थोड़ी सी देखो, keyword research is not easy task, इसमें थोड़ी मेहनत तो आपको करनी ही पड़ेगी, अदरवाइज आप जो है इसमें आगे नहीं बढ़ पाएंगे, अच्छे से कीवर्ड को सर्च नहीं कर पाएंगे। तो मैं और इसको फिल्टर आउट कर देता हूं। मैं उन्हीं कीवर्ड्स को लेना चाहता हूं जिसपे लो हो, तो मैं और फिल्टर आउट कर देता हूं इसमें से, और इनको मीडियम एंड High Traffic वालों को, हाई कंपटीशन वालों को भी मैं यहां से डिलीट कर देता हूं। अब मेरे पास में यहां पे जो फिल्टर बचे हैं वो सिर्फ लो वाले बचे हैं। तो अभी यहां पे हमने क्या करना है, स्टार्ट करते हैं। सो बेसिकली यहां पे हमारे पास में जो कीवर्ड है वो कौन से होने चाहिए, तो पहला सिस्को नेटवर्किंग कोर्स, ठीक है, ये हमें चाहिए है। अब इसका जो कीवर्ड है वो फाइव था, फाइव हंड्रेड का है। और फिर आ गया आपका सीसीएनए, ये एक नया वर्ड आ गया, ठीक है, इसको यूज कर लेते हैं। सिस्को नेटवर्किंग अकेडमी, ये भी चलेगा मेरे को। अब यहाँ पे सिसो, सिस्को सीसीएनए, अब you can see Cisco ऊपर आ चुका है और सीसीएनए भी आ गया है। तो ये वर्ड जो है मैं यहां पर रखना चाहूं तो रख सकता हूं, बट नहीं रखना चाहूं तो मैं इसको रिमूव भी कर सकता हूं, because already ऊपर के जो कीवर्ड्स हैं उसमें कवर्ड है ये। अब सीसीएनपी तो हमारा बिल्कुल डिफरेंट चला गया। अब हम यहां से क्या करेंगे, इसको डिलीट कर देंगे, because CCNP का हमारा कोई लेना देना नहीं। सिस्को ट्रेनिंग, ठीक है, अब सिस्को कोर्सेज, ठीक है, सिस्को सिक्योरिटी हमें कोई लेना देना नहीं, इससे डिलीट कर देते हैं। एनकोर नहीं चाहिए, सिस्को, अ, सीसीएनपी नहीं चाहिए, सिस्को सीसीएनए ट्रेनिंग, तो you can see Cisco and Cisco training, ये दोनों वर्ड यूज हो चुके हैं, मैं इसको भी हटा देता हूं। साइबर सिक्योरिटी कोर्स नहीं, एंटरप्राइज नहीं, यहां पे Cisco introduction to cyber security नहीं, सिस्को सीसीएनए 200 301, ये हमारा अभी लेटेस्ट सिलेबस का कोड है, मैं इसको रख लेता हूं। Then उसके बाद सिस्को फ्री कोर्स, तो क्या हम ऐसी टारगेट ऑडियंस को लेना चाहते हैं जो फ्री में है? तो यू कैन सी वॉल्यूम ज्यादा है तो मैं डेफिनेटली इसको रख लेता हूं। सो यहाँ पे उसके बाद में यहाँ पे सिस्को ट्रेनिंग ऑनलाइन, तो सिस्को भी आ गया वर्ड, ट्रेनिंग वर्ड भी आ गया एंड ऑनलाइन वर्ड नहीं आया, तो हम इसको रख लेते हैं। फिर आपका सिस्को सीसीएनए कोर्स, ये तीनों वर्ड ऊपर कवर हो चुके हैं तो अपन इसको डिलीट कर देते हैं, राइट। उसके बाद में सिस्को, ये तो हमें चाहिए नहीं, बिल्कुल हमारे उससे बाहर हो गया। यहाँ पे सिस्को नेटवर्किंग सर्टिफिकेशन, ये एक डिफरेंट वर्ड है तो इसको हम रख सकते हैं। Cisco classes I don't need. Then उसके बाद में cert, routing switching, boot camp, Meraki, courses online, तो ये एक मुझे चाहिए है। देन इसको जो है हमें नहीं चाहिए, ये ऊपर कवर हो चुके हैं, ये भी कवर हो चुके हैं, ये कवर हो चुके हैं। तो जो कवर नहीं हुए मैं वही वर्ड्स रखूंगा और बाकी के मैं यहाँ पे वन बाय वन करके you can see Cisco training course, Cisco word भी ऊपर आ गया, ट्रेनिंग भी आ गया एंड कोर्सेज भी आ रखा है। डिलीट करो सर, यहाँ पे ये भी नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, DNA, CCNP, routing and switching don't need. तो ये देखते हैं यहाँ पे जो हमें नहीं चाहिए वो हम यहाँ पर खत्म कर देंगे, जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। तो यहाँ पे क्लासेस को भी हटा देते हैं, अकेडमी को भी हटा देते हैं, साइबर सिक्योरिटी डेफिनेटली ये हमारे लिए है नहीं वर्ड। तो यहाँ पे C C N A introduction to networks, नहीं, इसकी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। और इसके बाद जो है आई डोंट थिंक कि हमें कुछ और रिक्वायरमेंट है, तो ये मैं नीचे के आई थिंक ये सारे के सारे हमारे लिए नहीं है, तो जल्दी जल्दी मैं यहाँ से डिलीट करते जाऊंगा बिकॉज जो वर्ड्स ऊपर हैं वही अगर रिपीट हो रहे हैं तो मैं उनको नहीं लूंगा, तो जिनकी मुझे रिक्वायरमेंट है उतना ही मैं यहाँ पे लूंगा। तो चलो मैं यहाँ से अभी नीचे के लिए एग्जाम्पल के लिए क्या करता हूँ, वैसे तो पूरी मेहनत करनी पड़ेगी, नीचे के मैं यहाँ से काफी सारे हैं बट मैं यहाँ से इसको थोड़ा सा और देखो यहाँ पे वायरलेस का नहीं चाहिए हमें, तो ये भी नहीं चाहिए। ये यहाँ पे यू कैन सी यहाँ पे नाम आ रहे हैं किसी कंपनी के, वो हमें नहीं चाहिए, और ये भी नहीं चाहिए। यू कैन सी यहाँ पे नीचे सिर्फ वही सब चीजें लिखी हुई हैं। Online Cisco, you can see यहाँ पे ऑनलाइन सिस्को सीसीएनए कोर्स, तो ये हम वर्ड रखेंगे, इसीलिए मैंने बोला कि आपको चेक जरूर कर लेना है, ये हमें नहीं चाहिए। देन उसके बाद में आ, ये सब नहीं चाहिए, लिनक्स वगैरह नहीं चाहिए हमें, आ, ये सब नहीं चाहिए इनको, तो मैं यहाँ से देखो ये कंपनीज के नाम लिखे हुए हैं, राइट, तो मैं इनको जो है यहाँ से सीधा ऐसे सेलेक्ट करता हूँ बिकॉज ये हमारे लिए किसी काम के नहीं है, तो इनको हम यहाँ से डायरेक्टली डिलीट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से इसको इतना डिलीट कर देता हूँ और तो ये देख सकते हैं कितना आराम से हम फिल्टर आउट चीजों को कर सकते हैं, बस थोड़ा सा हमें मेहनत करनी पड़ेगी। अब ये एक वर्ड है जिसपे काफी ज्यादा Traffic है, तो वो है आपका सिस्को नेट अकेडमी कोर्स। तो ये हमारे लिए नहीं है, राइट, हमारे लिए बिल्कुल भी नहीं है, तो मैं इसको भी डिलीट कर दूंगा। And just don't look at the कि क्या वॉल्यूम है, बस वो भी देखना है कि हमारे लिए कितना वो फिजिबल है, वो चीज भी हमें यहाँ पे देखनी है। तो you can see यहाँ पे फिफ्टी फिफ्टी है, कुछ ज्यादा खास नहीं है, तो मैं सीधा इनको सेलेक्ट कर दूंगा और बीच में अगर कोई हाई वॉल्यूम वाला देखने को मिलता है तो मैं देखता हूं। तो you can see Cisco networking certification courses. अब ये जो है मैं एक बार के लिए रख लेता हूं एंड बाद में हम इसको और फिल्टर आउट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपने जितने भी कीवर्ड्स निकाले होंगे तो आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ती है सो that कि हम एग्जैक्ट चीज पे जो है आगे बढ़ सकें। तो ये भी जो हाई वॉल्यूम वाले हैं वो मैं रख ले रहा हूं और बाकियों को मैं बीच में से डिलीट करता हूं, बाद में इनको भी फिल्टर आउट करेंगे। तो you can see यहां पर हमने लो वाले जो है फिफ्टी वाले इनको डिलीट कर देते हैं, और क्योंकि इन पे सभी पे लो वॉल्यूम है और हमें बेनिफिट भी काफी अच्छा मिल रहा है तो ये हम यहां से सेलेक्ट कर लेते हैं। I don't need this, यहां से ये मैं रख लेता हूं एक बार के लिए, इसको भी डिलीट कर देते हैं। देखो कितना आसानी से, बहुत ज्यादा वर्ड्स चाहे कितने भी हों बट आप आसानी से उसको जो है फिल्टर आउट कर सकते हैं। तो इसको भी डिलीट कर देते हैं, हाई वॉल्यूम वाले रख लेते हैं। बट इसके लिए आपके पास में थोड़ा सा नॉलेज होना बहुत मैंडेटरी है। और चलते हैं ऊपर में, तो यहां पे फॉर बिगनर्स एनकोर लैब्स इसको हटा देते हैं, ये कर दिए। अब you can see हमारे पास में इक्कीस कीवर्ड्स बचे। अब इसमें ये लो वॉल्यूम वाले फॉर बिगनर्स और अकेडमी, तो ये फिफ्टी का वॉल्यूम हमें नहीं चाहिए। अब ये हमारे पास में कुछ आगे, इसको भी हटा देते हैं because low volume है। तो अब आप देखते हैं हमारे पास में कुछ हाई वॉल्यूम है, मंथली सर्चेस एंड कंपटीशन भी लो है। अब इनके ऊपर में हम क्या करेंगे, अब और डिटेल में इसमें चलेंगे, राइट। तो यहाँ पे जो रिपीट नहीं हुए, तो लाइक ये मुझे आउट ऑफ फोकस है, ये भी हमारा आउट ऑफ फोकस है, तो इसको भी हम यहाँ पे सीसीएनपी भी आउट ऑफ फोकस है, इसको हम और डिलीट कर देते हैं। तो ये हमने और डिलीट कर दिया। अब नेटवर्किंग अकेडमी कोर्सेज, राइट, तो सिस्को, अब ये सिस्को को टारगेट कर रहा है तो हमारी वेबसाइट पे क्यों आएगा, तो इसको भी डिलीट कर देते हैं। Cisco certified network associate course, ठीक है, ये एक कीवर्ड्स हम रख सकते हैं। फिर यहाँ पे ये वाला भी हमारे किसी काम का नहीं, इसको भी डिलीट कर देते हैं। And, uh, Cisco online courses, then, uh, Cisco अब सिस्को वर्ड भी जो है हम यहाँ पे रिमूव कर सकते हैं बिकॉज थोड़ा सा रखेंगे भी और कुछ हम नहीं भी चाहते हैं बिकॉज हमारा जो मेन कोर्स है वो है सीसीएनए हम पढ़ाना चाहते हैं। सिस्को करेंगे तो डेफिनेटली लोग सिस्को की तरफ में जाएंगे। तो ये हम यहाँ पर कुछ इस तरह से फिल्टर आउट कर सकते हैं, राइट। तो ये मैंने एग्जांपल दिखाया आपको कि किस तरीके से आप बहुत ज़्यादा जब आप किसी भी टूल का इस्तेमाल करते हैं तो आपको जो नंबर ऑफ वॉल्यूम है वो बहुत ज़्यादा मिलती है, लेकिन उसमें से आप कैसे फिल्टर आउट कर सकते हैं वो आप देखते हैं। ये भी मैं फिल्टर आउट कर देता हूं, इसको भी नहीं चाहिए मुझे। देन उसके बाद में ये वाला भी हटा देता हूं बिकॉज ये भी आ, हमारी वेबसाइट पे नहीं आएगा। तो ये कुछ ऐसे वर्ड्स आ गए हमारे पास में जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। ये भी सर्टिफिकेशन, आईटी सर्टिफिकेशन भी हटा देता हूं। उसके बाद में यू कैन सी ये कुछ ऐसे फाइनल हमारे पास में कीवर्ड्स बचे जिनके हम बेस्ट यूज कर सकते हैं अपने किसी भी वेब पेज को रैंक करवाने के लिए, क्योंकि इन पे कंपटीशन भी लो है, प्लस इन पे मंथली वॉल्यूम भी काफी अच्छा है। यू कैन सी सीसीएनए पे 5000 है। क्या अभी सीसीएनए पे हम हम कहीं पे रैंक कर रहे हैं तो ये चेक करना, तो आप यहाँ पे जाएं और सीसीएनए लिखें और एंटर कर दें तो यू कैन सी यहां पर काफी सारी चीजें आपको मिलेंगी। लेकिन अब यहां पर जो है हमारा कोई कोर्स आ रहा है कि नहीं आ रहा है वो हमें यहां पे देखना है। तो अब सीसीएनए के लिए कोई भी नहीं यहां पे हमारा नहीं आ रहा, तो हम सीसीएनए को टारगेट कर सकते हैं। और चलते हैं यहाँ पे, तो यू कैन सी यहां पे नेटवर्किंग अकेडमी, राइट। तो net CCN Cisco networking academy इसको कर लेते हैं और इसको यहाँ पे सर्च कर लेते हैं, हम सर्च कर सकते हैं। तो यू कैन सी यहाँ पे जब ये वर्ड डालते हैं तो सबसे टॉप पे सिस्को की वेबसाइट आ रही, तो डेफिनेटली सिस्को की दो वेबसाइटें आ रही हैं, तो इनको हम बिल्ड नहीं कर, टारगेट नहीं कर सकते, तो हम इसको रिमूव कर देते हैं यहां से, राइट। और उसके बाद में Cisco CCNA course free training online, ये कोर्स हो गया, सीसीएनए वर्ड हो गया। तो सीसीएनए ऑलरेडी हम लोग यहाँ पे कवर कर रहे हैं, तो मैं सिंगल वाले वर्ड को भी वॉल्यूम काफी अच्छा मैं इसलिए रख लेता हूं। और सिस्को नेटवर्किंग कोर्स को जो है आ, हम रख लेते हैं। ये कुछ ऐसे कीवर्ड्स हैं हमारे पास में जिन पे हम रैंक कर सकते हैं, राइट, जिनको हम रैंकिंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यू कैन सी जहां पर हमारे पास ऑलमोस्ट 1300 वर्ड्स थे, राइट, अब उसमें से हमारे पास में ओनली 8 ऐसे कीवर्ड्स बचे हैं जिनका हम इस्तेमाल कर सकते हैं, जिन पे कंपटीशन भी हमें पता है लो है और प्लस उन पे मंथली एवरेज भी काफी अच्छी है, राइट। तो इन कीवर्ड्स के ऊपर में अगर हम रैंक करने की कोशिश करेंगे तो डेफिनेटली हमारा जो पेज है वो रैंक कर जाएगा। तो ये जो है आपके तरीके होते हैं किसी भी कीवर्ड को फाइंड आउट करने के लिए। बहुत ज्यादा कीवर्ड्स नहीं कर सकते, छोट बहुत कम कीवर्ड्स को ही हम यहाँ पे ले सकते हैं। अब इनमें मुझे प्राइमरी कौन-कौन सा रखना है, तो डेफिनेटली प्राइमरी, क्योंकि हम ऑनलाइन ट्रेनिंग देते हैं तो मैं एक तो इसको प्राइमरी रख लेता हूं, प्लस ये फ्री में बहुत लोग सर्च कर रहे हैं, इसको प्राइमरी बना सकता हूं। एंड इसके बाद में यहाँ पे सिस्को CCNA two hundred three zero one, या ये जो नीचे के जो तीन कोर्सेज हैं, तीन जो कीवर्ड्स हैं, इनको मैं क्या कर लेता हूं, यहाँ पे इनका बैकग्राउंड कलर चेंज करके यहाँ पे येलो कर देता हूं। ये मेरे लिए प्राइमरी हो जाएंगे, तो इनको मैं प्राइमरी बना दूंगा, प्लस ये जो बाकी हैं इनको मैं सेकेंडरी बना सकता हूं। ये वाला जो कीवर्ड है इसको भी मैं प्राइमरी के लिए यूज कर सकता हूं। अब इनमें से कहां कौन कौन से कीवर्ड कितने प्राइमरी यूज करने, कितने सेकेंडरी यूज करने हैं, ये आने वाले वीडियो के अंदर जो है हम कवर अप करेंगे। सो गाइज आई होप कि आपको पता चला चल गया होगा कि किस तरह से बेस्ट कीवर्ड्स को हम टारगेट कर सकते हैं। अभी यहां पे हमने एक जनरलाइज्ड को यहां पे कीवर्ड्स का इस्तेमाल करा, लेकिन <clears throat> अब इसमें किसी स्पेसिफिक सिटी को अगर आप टारगेट करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप जो है सिटी वाइज भी इसको टारगेट कर सकते हैं। तो चलिए आई होप कि इतना आपको पसंद आएगा। अब इसी कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल करके हम हमारी एक ऑफिशियल वेबसाइट है उस पे जो है रैंकिंग के लिए आगे बढ़ेंगे। तो बने रहिए हमारे साथ में, ताकि आप जो है अपने जो कोर्स है आपका seo का उसके अंदर परफेक्ट और एकदम एक्सपर्ट जो है वो बन सके। तो चलिए मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Till then stay safe, good bye.